Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों 20 एमसीक्यू क्वेश्चंस लेकर के मैं आपके समक्ष आई हूँ। सभी क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर जितने भी आए हुए हैं किसी भी स्टेट का कंपटीशन एग्जाम में, सभी को क्वेश्चंस को छांट कर लाया गया है और आपका एग्जाम जो है बहुत ही नज़दीक आ चुका है। आप बस डेली बेसिस पे रिवीजन करिए जो जो कमियां हैं। तो दोनों टाइम मैं वीडियो अपलोड कर रही हूँ बीस बीस क्वेश्चंस, उसको भी देखते रहिए, अपना सेल्फ स्टडी भी करते रहिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, कौन सी अध्यापन पद्धति शारीरिक शिक्षा में सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है? Which teaching method is considered the best in physical education? तो दोस्तों यहाँ पे डिमॉन्स्ट्रेशन मेथड यानी कि ऑप्शन नंबर बी प्रदर्शन विधि सबसे बेस्ट मानी जाती है शारीरिक शिक्षा में, फिजिकल एजुकेशन में, क्योंकि हम प्रदर्शन करके दिखाते हैं उसी तरह बच्चे करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार सोडियम की 1.7 ग्राम मात्रा प्रतिदिन आवश्यकता होती है, तो नमक की कितनी होगी? ठीक है, तो सोडियम की आवश्यकता होती है 1.7 ग्राम प्रतिदिन, तो कितने ग्राम प्रतिदिन से अधिक नमक नहीं लेना चाहिए दोस्तों? तो 5 ग्राम से अधिक नमक नहीं लेना चाहिए। ठीक है, according to World Health Organization one should not consume more than 1.7 gram of sodium per day, gram of salt per day. कितना लेना चाहिए सॉल्ट यानी नमक? 5 ग्राम से अधिक नहीं लेना चाहिए। अब प्रतिदिन सोडियम की मात्रा कितना आ सकता है? 1.7 ग्राम, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा कहा जाता है कि श्री बर्गर वे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने प्रतियोगिता की कल्पना की थी जिसे बर्गर सिस्टम भी कहा जाता है। Mister Berger is said to be the first person who conceived of the competition also known as Berger system. ठीक है, तो first person who conceived the competition also known as Berger system. तो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने एक प्रतियोगिता की कल्पना की थी जिसका नाम था बर्गर सिस्टम, उसको बर्गर सिस्टम भी कहा जाता है। तो किस कंपटीशन को कहा जाता है दोस्तों? तो लीग यानी राउंड रॉबिन टूर्नामेंट को, यहाँ पे लीग ऑप्शन नंबर बीस बी हो जाएगा।
लीग यानी राउंड राउंड रॉबिन टूर्नामेंट को बर्गर सिस्टम भी बोला जाता है सर्बिया भाषा में, क्योंकि इसकी खोज जानी बर्गर ने सर्बिया के प्रसिद्ध खिलाड़ी ने किया था। लीग राउंड रॉबिन टूर्नामेंट में प्रत्येक टीम को अन्य सभी टीमों के साथ खेलने का अवसर मिलता है। और दोस्तों राउंड रॉबिन टूर्नामेंट में एक शब्द का प्रयोग होता है क्वाड। क्वाड का मतलब होता है चार खिलाड़ियों और टीमों के मध्य लीग टूर्नामेंट जब होता है तो उसे क्वाड कहा जाता है। याद रखिएगा जो टूर्नामेंट होता है वो चार प्रकार का होता है, knockout, league, combination, challenge tournament. चारों टूर्नामेंट के बारे में मैंने डिटेल में बताया हुआ है। आप टूर्नामेंट वाले Playlist में जाइए, वहाँ पे आपको शॉर्ट में सभी टूर्नामेंट को अच्छे ढंग से बताया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर है, अपने अपने खेलों में अच्छे प्रदर्शन दिखाने तथा उपलब्धि प्राप्त करने के लिए कौन से खिलाड़ी बीटा ब्लॉकर्स का प्रयोग करते हैं जिससे रक्तचाप में कमी आती है तथा एकाग्रता बढ़ती है? Which sportsman use beta blockers to lower blood pressure and improve concentration in order to perform well in their respective sports? तो दोस्तों कौन सा ऐसा रसायन का प्रयोग करते हैं डोपिंग के अंतर्गत जिसमें अपने खेल को अच्छा प्रदर्शन करने के लिए बीटा ब्लॉकर्स का प्रयोग करते हैं, जिसमें रक्तचाप की कमी आती है और एकाग्रता बढ़ती है, तो कौन सा खेल होता है? तो यहाँ पे राइट आंसर होगा तीरंदाजी एंड निशानेबाजी, यानी आर्चरी एंड शूटर्स। ठीक है, तीरंदाज और निशानेबाज यानी आर्चर्स एंड शूटर्स जो है बीटा ब्लॉकर्स का प्रयोग करते हैं, जिससे बीटा ब्लॉकर्स के प्रयोग से जो है दिल की धड़कन जो है वह कम हो जाती है, यानी कि रक्तदाब हृदय दर को सामान्य कर बनाए रखता है। इसके सेवन से शरीर की कंपन बंद हो जाती है, जिससे एकाग्रता वाले क्रियाएं जो होती हैं आसानी से करने में मदद होती है। जैसे कि दोस्तों जो डोपिंग होता है उसको दो प्रकार होते हैं, एक प्रदर्शन बढ़ाने वाले पदार्थ है, दूसरा शारीरिक गतिविधियाँ। प्रदर्शन बढ़ाने वाले में जैसे कि स्टिमुलेंट्स यानी उत्तेजक एंड नशीली दवाइयाँ, narcotics and beta two agonist, anabolic agents and diuretics, peptide hormones, glucocorticoids, cannabinoids आते हैं। एंड शारीरिक गतिविधियों में ब्लड डोपिंग आता है, जिसमें से ऑटोलोगस और होमोलोगस दो होता है। ऑटोलोगस को हम ऑटोलोगस जिसमें स्वयं का रक्त दिया जाता है और होमोलोगस जो दूसरे का रक्त दिया जाता है।
डोपिंग को जैसे कि तीन भागों में डिवाइड किया गया है प्रतिबंधित के आधार पर, जैसे ऑल टाइम बैन यानी हमेशा के लिए बैन, दूसरा इन कंपटीशन बैन यानी केवल खेल खेलते समय बैन, और तीसरा विशेष खेल में यानी कि स्पेसिफिक स्पोर्ट्स में बैंड। ऑल टाइम बैन यानी हमेशा के लिए बैंड के अंतर्गत ए बी डी पी आता है, यानी ए से एनाबोलिक स्टेरॉयड, बी से बीटा टू एगोनिस्ट, डी से डाययूरेटिक्स एंड पी से पेप्टाइड हार्मोन्स। और इन कंपटीशन यानी कंपटीशन के अंदर बैंड कौन है, तो सी जी एन एस है, यानी कि सी से हो जाएगा कैनाबिनॉइड्स, जी से ग्लूकोकार्टिकोइड्स, एन से नारकोटिक्स, एस से स्टिमुलेंट्स। और इन कंपटीशन बैंड आपका एल्कोहल एंड बीटा ब्लॉकर्स है, यानी स्पेशल गेम में तो एल्कोहल यानी कि ये बैंड अब नहीं है, इसको हटा दिया गया है। बीटा ब्लॉकर्स जो है तीरंदाजी, ऑटोमोबाइल एंड शूटिंग, जितने भी एकाग्रता वाले खेल हैं उसमें बैंड किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मनी के महान शारीरिक शिक्षाविद जॉन बर्नार्ड बेसडो ने जिस स्कूल की स्थापना की थी उसका नाम क्या है? What is the name of the school founded by Germany great physical educationist John Bernard Basedow? तो जॉन बर्नार्ड बेसडो ने जो जर्मनी के महान शिक्षाविद थे और जर्मनी में शारीरिक शिक्षा के पितामह भी कहा जाता है जॉन बर्नार्ड बेसडो को, तो जर्मनी में शारीरिक शिक्षा के पितामह भी कहा जाता है जॉन बर्नार्ड बेसडो को, जिन्होंने सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में डेसू नामक स्थान पर एक प्रकृतिवादी पाठशाला खोला था जिसका नाम था, स्कूल की स्थापना की थी, उस स्कूल का नाम था फिलेंथ्रोपियम। ठीक है, फिलेंथ्रोपिनम। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा, फिलेंथ्रोपिनम। एंड जर्मनी में जिम्नास्टिक के पितामह जॉन क्रिस्टोफर गर्ट्समर्स को बोला जाता है, याद रखिएगा, जिन्होंने गर्ट्समर्स ने दो पुस्तक लिखी, gymnastic for the young and खेल। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिभाषा है फिजिकल एजुकेशन की। क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य शारीरिक, गामक, मानसिक एवं मानवीय संबंधों का विकास करना है, यह कथन किसका है? तो the aim of physical education is develop, develop physical, motor and mental and human relation, who is said this. तो इसको किसने कहा है दोस्तों? इसको कहा है चार्ल्स ए बूचर ने। ठीक है, चार्ल्स ए बूचर ने। यहाँ पे शॉर्ट में परिभाषा दिया है, चार्ल्स ए बूचर का परिभाषा है कि शारीरिक शिक्षा संपूर्ण शिक्षा प्रबंध का एक अभिन्न अंग है तथा जिसका ध्येय यानी उद्देश्य उन शारीरिक प्रक्रियाओं के माध्यम से जिनका चयन शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक तथा सामाजिक दृष्टि से स्वरूप नागरिकों का निर्माण करने जैसे उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए किया जाता है। ये सब ये परिभाषा है चार्ल्स ए बूचर का। और दोस्तों तीन चार परिभाषा है जो फिजिकल एजुकेशन का जो बार बार पूछे जाते हैं, जैसे रोजालिंड कैसिडी का परिभाषा, शारीरिक शिक्षा का परिभाषा और उद्देश्य अर्थ, परिभाषा, उद्देश्य के बारे में मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो को देखने के बाद सारे परिभाषाएं आपको एक ही वीडियो में याद हो जाएंगे। तो रोजालिंड कैसिडी का परिभाषा है कि शारीरिक शिक्षा व्यक्ति के भीतरी अनुभव के कारण व्यक्ति विशेष में जो परिवर्तन होते हैं उनके कुल जोड़ को शारीरिक शिक्षा कहते हैं। और आब्रेट यूफर का कहना है, देखिए आब्रेट यूफर और कैसिडी के परिभाषा में मिलता जुलता होता है, इसलिए आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो कैसिडी की परिभाषा में याद रखिएगा, भीतरी अनुभव के कारण व्यक्ति विशेष में जो परिवर्तन का कुल जोड़ होता है उसे शारीरिक शिक्षा कहते हैं। जबकि डेलबर्ट आब्रेट यूफर के अनुसार शारीरिक शिक्षा उन अनुभवों का सामूहिक प्रभाव है जो व्यक्ति विशेष की प्रक्रिया से प्राप्त होते हैं। तो परिवर्तन विशेष व्यक्ति विशेष में होने वाले भीतरी अनुभव के कारण व्यक्ति विशेष में होने वाले परिवर्तन शब्द आएगा तो कैसिडी का, और सामूहिक अनुभवों का सामूहिक प्रभाव के कारण जो व्यक्ति विशेष की प्रक्रिया से प्राप्त होते हैं प्रक्रिया शब्द आएगा तो वहाँ पे आब्रेट यूफर का परिभाषा हो जाएगा। एक परिभाषा प्रसिद्ध होता है जेबी नैश का, जो शारीरिक शिक्षा के संपूर्ण क्षेत्र, जहाँ पे संपूर्ण क्षेत्र की बात आएगी वहाँ जेबी नैश की परिभाषा आ जाएगी। तो जेबी नैश का कहना है कि शारीरिक शिक्षा शिक्षा के संपूर्ण क्षेत्र का वह भाव है जिसका संबंध बृहद पेशी प्रक्रियाओं, उनसे संबंधित अनुक्रियाओं के साथ है। ठीक है, और ब्राउनवेल का परिभाषा क्या है, उन्होंने संतुलित अनुभवों का जोड़ कहा है। ठीक है, संतुलित अनुभव का जोड़ आएगा तो ब्राउनवेल, और संतुलित अनुभव प्लस प्रक्रियाओं, बृहद पेशी प्रक्रियाओं से भाग लेने से भी प्राप्त होते हैं, उनकी अभिवृद्धि और विकास को चरम सीमा तक पहुंचाने की बात हो तो यहाँ पे ब्राउनवेल की परिभाषा आ जाएगी। और जे एफ विलियम्स की परिभाषा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जरूर याद करिएगा। जे एफ विलियम्स का कहना है कि शारीरिक शिक्षा मनुष्य की उन सारी क्रियाओं को कहते हैं। ठीक है, संतुलित अनुभवों का जोड़ा आएगा तो ब्राउनवेल, और सारी क्रियाओं, क्रिया या सारी प्रक्रिया शब्द आए तो जे एफ विलियम्स का होगा। उन सारी क्रियाओं को कहते हैं जिनका प्रयत्न और प्रयोग उनके प्रभाव की दृष्टि से अनुसार किया जाता है। ठीक है, और सामाजिक व्यवहार में परिवर्तन, व्यक्ति विशेष में सामाजिक व्यवहार में परिवर्तन की बात आए तो सीसी कोबेल की परिभाषा हो जाएगी। और निक्सन की परिभाषा क्या हो जाएगी दोस्तों, जो हम कहते हैं जो फिजिकल फिटनेस की परिभाषा को हम कहते हैं कि daily routine work, daily routine work, work daily routine work without any fatigue, यानी कि डेली रूटीन यानी कार्य करने के बाद भी, यानी वह क्षमता जिससे रोजमर्रा का कार्य बिना थकान के संपन्न हो और आपातकाल की स्थिति से निपटने के लिए अतिरिक्त क्षमता भी बची रहे, उसको कहते हैं फिजिकल फिटनेस या शारीरिक शिक्षा। इस परिभाषा को दिया है निक्सन ने, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, कि यह मांसपेशीय टेंडन की चोट है। Which is the injury of muscles and tendon. तो आपको पता है कि जो टेंडन होता है वो कंकाल मांसपेशियों से, हड्डियों से जुड़ा होता है। जो लिगामेंट होता है दो हड्डियों के जोड़ों पर जुड़ा होता है। तो लिगामेंट की चोट को या अत्यधिक खिंच जाने को उसको हम स्प्रेन यानी मोच कहते हैं, और मांसपेशी, मांसपेशी या टेंडन की चोट को स्प्रेन या खिंचाव कहा जाता है। तो यहाँ पे आपका खिंचाव ऑप्शन नंबर सी खिंचाव एंड उसी को स्ट्रेन बोला जाता है, ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ है, सामान्य पाठ्य योजना की तुलना में विशेष पाठ्य योजना होती है। Special lesson plan is compare compare to general lesson plan. तो दोस्तों सामान्य पाठ्य योजना की तुलना में जो विशेष पाठ्य योजना होता है स्पेशल लेसन प्लान, वो छोटा और विषय केंद्रित होता है, ठीक है, जिससे लघु एंड विषय केंद्रित, short and topic based, skill based होता है। यानी जिस चीज़ के बारे में आप लेसन प्लान बना रहे हैं उसी के बारे में होता है आपका विशिष्ट पाठ्य योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक खेलों की अवधि कितने दिनों की होती है? What is the duration of Olympic game. तो दोस्तों आप सबको पता है कि ओलंपिक खेल सोलह दिनों की होती है, तो यहाँ पे कहीं सोलह दिन नहीं दिया हुआ है, तो कौन सा आंसर राइट हो जाएगा? नन ऑफ the above, यानी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ओलंपिक खेलों की अवधि कितनी होती है? सोलह दिनों की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेताजी, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला में कब शुरू हुआ? What is Netaji Subhash National Institute of Sports start in Patiala? तो कब शुरू किया गया था दोस्तों Netaji Subhash National Institute of Sports? तो इसको डॉक्टर के एल श्रीमाली के द्वारा एडहोक इंक्वायरी कमेटी के सुझाव पर सात मई उन्नीस सौ इकसठ को शुरू किया गया। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट होगा। और इसको एशिया का सबसे बड़ा खेल संस्थान भी कहा जाता है और खेलों का मक्का के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन ओलंपिक खेलों का आरंभ किसने किया था? Who started the ancient Olympic games? दोस्तों कौन स्टार्ट किया था? तो ग्रीस यानी यूनान में सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से में शुरू हुआ था। यहाँ पे कहीं यूनान नहीं दिया है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? नन ऑफ the above, यानी उपरोक्त में से कोई नहीं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा के सिद्धांत निम्न में से किस पर ज़्यादा आधारित हैं? The principle of physical education are mostly based on which of the following. तो ज़्यादातर शारीरिक शिक्षा के जो सिद्धांत हैं वर्तमान में किस पर आधारित हैं? तो यह प्रक्रिया से संबंधित वैज्ञानिक नियम पर आधारित है, यानी scientific laws law related to process. जितने भी अभी देख रहे हैं किनेसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स आ गया है, पहले नहीं था। एक एक किस एंगल पर क्या फेंकना चाहिए, कितना मोड़ने पर कितना डिग्री काम करेगा, ठीक है, सभी चीज़ें अब वैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित हो गया है physical education. नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्यनीति शीघ्रगामी विश्राम फास्ट ब्रेक शब्द किस खेल से संबंधित है? तो work ethic fast break is related to which sports. तो फास्ट ब्रेक शब्द जो है वो बास्केटबॉल से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ब्लैक कार्ड निम्न में से किस खेल का विनियामक विकल्प है? Black card is regularly option of option in in which of the following sports. तो दोस्तों जो ब्लैक कार्ड है निम्न में से किस खेल का विनियामक विकल्प है? तो यह दोस्तों तलवारबाजी एंड बैडमिंटन का विनियामक विकल्प है। तो यहाँ पे option number A and C right हो जाएगा, ठीक है, फेंसिंग एंड बैडमिंटन। तो यहाँ पे एक से अधिक राइट है, तो यहाँ पे more than one of the above यानी कि उपरोक्त में से एक से अधिक ऑप्शन राइट होगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेशर ट्रेनिंग का आविष्कार किसने किया था? Who invented pressure training. तो दोस्तों प्रेशर ट्रेनिंग प्रेशर ट्रेनिंग का आविष्कार विंटम बॉटम ने किया था। किसने किया था? विंटम बॉटम ने किया था। ये सब शक्ति को विकसित करते हैं। तो दोस्तों प्रेशर ट्रेनिंग का आविष्कार विंटम बॉटम ने किया था, यह शक्ति का विकास करता है। एंड वेट ट्रेनिंग यानी भार प्रशिक्षण का जो खोज किया था फ्रेडरिक यान ने किया था। भार प्रशिक्षण या वेट ट्रेनिंग भी शक्ति का विकास डेवलप करता है। एंड पिरामिड प्रशिक्षण की खोज रशियन रसिया के लोगों ने किया था, वो भी शक्ति का विकास करता है। एंड दोस्तों टेम्पो प्रशिक्षण जैक डेनियल ने खोजा था, वो भी सहनशीलता, टेम्पो प्रशिक्षण सहनशीलता को डेवलप करता है। ऑटोजेनिक प्रशिक्षण जो दिमाग को शांत रखने के लिए होता है, उसकी खोज हेनरिक स्क्लज ने किया था 1920 में। और सुपर कंपनसेशन प्रभाव की खोज निकोलाई एन सोकोलेव ने किया था। और आर्थर लियडार लियडियार्ड प्रशिक्षण की खोज आर्थर लियडियार्ड ने किया था, जो सहनशीलता को डेवलप करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सोलह है, वृद्धि और विकास की बारह से अठारह वर्ष की अवधि को क्या कहते हैं? The period of growth and development from twelve to eighteen year in called is called. तो दोस्तों बारह से अठारह वर्ष की अवस्था जो होती है वो टीन एज की होती है, एडोलेसेंस की होती है, यानी किशोरावस्था की होती है। दोस्तों किशोरावस्था के बारे में जो बिहेवियर हो चेंजेज होते हैं उसके बारे में पढ़ के आप जरूर जाइएगा, क्योंकि इसका एक क्वेश्चन जरूर रहेगा। ठीक है, जैसे कि आप जानते हैं मनुष्य की आयु के आधार पर विकास की अवस्थाएं स्टेज ऑफ डेवलपमेंट जो है एज बेसिस पर बांटा गया है, जिसमें से प्री नेटल गर्भावस्था जो जन्म से पूर्व होता है, जिसमें से विकास अवस्था तेज होती है, जिसमें छः हफ्ते पश्चात भ्रूण अवस्था शुरू और विकास तेज गति के साथ वजन बढ़ता है, पेशी दिमाग तंत्र बढ़ने लगता है। तीन महीने पश्चात कुछ गतियां जैसे सिर हिलाना, पैर व कलाई मोड़ना आदि शुरू हो जाता है। फिर शिशु अवस्था इन्फेंसी ईयर जीरो से दो वर्ष तक शिशु अवस्था होता है, जिसमें बोलने में असमर्थ होता है और इसमें तीव्र विकास होता है, विकास की दर। और बाल्यावस्था जो चाइल्डहुड होता है वो तीन से तेरह चौदह वर्ष तक होता है, जिसमें लड़कियों के लिए तेरह और लड़कों के लिए चौदह वर्ष तक। इसमें बाल्यावस्था को भी तीन भागों में बांटा गया है। अर्ली चाइल्डहुड यानी प्रारंभिक बाल्यावस्था जो तीन से छः वर्ष तक होता है, मध्य बाल्यावस्था मिडिल चाइल्डहुड सात से आठ वर्ष तक होता है, अंतिम बाल्यावस्था यानी लेटरल चाइल्डहुड या प्यूबर्टी या प्री एडोलेसेंस जो नौ से तेरह चौदह वर्ष तक होता है, लड़कियों में तेरह और लड़कों में चौदह वर्ष तक। फिर किशोरावस्था यानी कि एडोलेसेंस टीन एज जो होता है वो तेरह चौदह से लेकर अठारह उन्नीस तक होता है। तो यहाँ से बारह से अठारह वर्ष है तो वो आपका किशोरावस्था यानी कि एडोलेसेंस टीन एज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब एक व्यक्ति वर्तमान सामाजिक मानदंडों को अपनाने के लिए अपने व्यवहार अथवा अभिवृत्ति में बदलाव लाता है तो उसे क्या कहते हैं? When a person change his behavior or attitude to adopt the prevailing social norms, what is called? तो दोस्तों जब एक व्यक्ति अपने वर्तमान सामाजिक मानदंडों को अपनाने के लिए अपने व्यवहार या अभिवृत्ति में बदलाव लाता है तो उसे हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसे हम अनुरूपता कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुरूपता, कन्फॉर्मिटी कहा जाता है। याद रखिएगा, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, तो उसे हम अनुरूपता कहते हैं। लेकिन जब दूसरे व्यक्ति का आज्ञा पालन को कोई व्यक्ति तुरंत तैयार हो जाता है तो उसको अनुपालन कहते हैं। याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अठारह है कि निम्न में से कौन सी प्रशिक्षण विधि कार्य एवं विश्राम के प्राकृतिक तारतम्य पर कार्य करती है? तो दोस्तों कार्य करने के बाद रिकवरी फेज दिया जाता है, जिसमें इनकम्प्लीट रिकवरी दिया जाता है, तो कार्य और विश्राम की बात होगा तो वहाँ पे अंतराल प्रशिक्षण हो जाएगा। Which of the following training method work and the in natural sequence of work and rest. Work दिया जाता है फिर रेस्ट दिया जाता है, इनकम्प्लीट रिकवरी। यहाँ पे आपका अंतराल प्रशिक्षण यानी कि इंटरवल ट्रेनिंग मेथड आपका राइट आंसर हो गया। लगातार ट्रेनिंग में कोई गैप यानी कोई रिकवरी नहीं होगा, ठीक है, याद रखिएगा। जब कोई गैपिंग नहीं रहेगा, लगातार बात होगा, तो यहाँ पे लगातार यानी कंटिन्यूअस ट्रेनिंग मेथड हो जाएगा, ठीक है। जैसा कि आप जानते हैं तो कंटिन्यूअस ट्रेनिंग में इंटरवल ट्रेनिंग मेथड है 1920 में रेंडले व गर्जलर विकिला ने सहनशीलता व गति सहनशीलता को डेवलप करने के लिए बनाया था, खोजा था। इंटरवल ट्रेनिंग मेथड को टेरिस प्रशिक्षण भी कहा जाता है। इस विधि को रेस्ट एंड केफर्ड या आराम और प्रयास विधि भी कहा जाता है। और इसमें अनकम्प्लीट रिकवरी दिया जाता है, यानी अभ्यास को तीव्रता के साथ, हाई इंटेंसिटी के साथ किया जाता है और जो रिकवरी फेज होती है अधूरी रखी जाती है। जैसे अभ्यास के दौरान हृदय गति 180 प्रति मिनट हो जाती है और रिकवरी के दौरान 120 से 140 हो जाती है। जैसे ही अभ्यास के दौरान 180 प्रति मिनट हार्ट रेट पहुंचता है, अधूरी क्षतिपूर्ति यानी इनकम्प्लीट रिकवरी के आधार पर जैसे ही 120 140 पर आ जाता है नीचे हार्ट रेट, अभ्यास को पुनः शुरू कर दिया जाता है। इसलिए कार्य और विश्राम विधि भी इसको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, फिर से उसी आधारित क्वेश्चन पूछा है, बस घुमा के पूछा है कि निम्न में से किस तकनीक में कार्य और पूर्व स्थिति बहाल होने के निर्धारित चरणों पर बल दिया जाता है, यानी in which of the following technique the timing in repeated and fix stage of work and recovery. जैसे कि 180 हार्ट रेट पहुंच जाती है, उसके बाद जैसे रिकवरी फेज में 120 से 140 पहुंचती है, पुनः कार्य को आरंभ कर दिया जाता है, यानी फिक्स है। ये भी आपका मध्यांतर प्रशिक्षण यानी कि इंटरवल ट्रेनिंग मेथड यानी कि अंतराल प्रशिक्षण का ऐसा होता है। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है इस सेशन का। क्वेश्चन है खेलों में पुनर्वास क्या प्रयोग करने से होता है? What is the method of rehabilitation in sports. तो दोस्तों जो पुनर्वास होता है, पुनर्वास का मतलब होता है पुनःवास, यानी कि पुनः पहले वाले स्थिति में आ जाना। चोट लगने पर, इंजरी होने पर, कोई स्थिति बिगड़ जाने पर पुनः पहले वाले स्थिति में आना, ठीक हो जाना ही पुनर्वास कहलाता है। यानी खेल में चोट लगने के पश्चात उसे पुनः पूर्व अवस्था में यानी खेलने की स्थिति में वापस लाना ही पुनर्वास यानी रिहेबिलिटेशन प्रोसेस कहा जाता है।
रिहेबिलिटेशन का उद्देश्य होता है पुनः खेल ट्रेनिंग एवं प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए शीघ्रता से वापस आना, यानी चोटों के लिए कुछ तीव्रता या अल्प अवधि व्यायामों से पुनर्वास प्रारंभ करते हैं। गंभीर चोटों के लिए निम्न या मध्यम तीव्रता वाले प्रारंभ करके उच्च तीव्रता वाले व्यायाम तक किए जाते हैं। तो पुनर्वास यानी रिहेबिलिटेशन यानी पुनः अवस्था में आने के लिए तीन विधियों का प्रयोग किया जाता है। एक होता है करेक्टिव एक्सरसाइज, यानी कि एक होता है करेक्टिव एक्सरसाइज यानी कि संशोधित व्यायाम विधियाँ, जिसमें आपका दो प्रकार के व्यायाम किए जाते हैं, सामान्य और विशिष्ट व्यायाम। और दूसरा मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण विधियाँ, यानी कि उसको सांत्वना दिया जाता है कि चिंता करने की जरूरत नहीं है, सब ठीक हो जाएगा। और तीसरा होता है आपका चिकित्सा विधियाँ। तो यहाँ पे चिकित्सा विधियाँ यानी medical method and psychological training method और करेक्टिव एक्सरसाइज, ये तीनों विधियाँ प्रयोग किया जाता है पुनर्वास में। तो यहाँ पे उपरोक्त में से एक से अधिक यानी ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये देखिएगा कि पुनर्वास खेलों में पुनर्वास के लिए क्या प्रयोग किया जाता है। इसमें से तीनों में से कोई एक ऑप्शन दिया रहेगा तो वो सही रहेगा, तीनों दिया रहेगा तो तीनों सही रहेगा, याद रखिएगा। और कोई दूसरा ऑप्शन दिया रहेगा तो सही नहीं रहेगा। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में बीस एमसीक्यू क्वेश्चंस। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में कोई गलत पॉइंट होगा, कुछ मिस्टेक लगता होगा, आपको पकड़ आ गया होगा, तो उस क्वेश्चंस को ज़रूर कमेंट करिएगा, फिर से सुधार किया जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह डेली बेसिस पे आप बने रहिए मेरे चैनल पे और प्रैक्टिस करते रहिए, अपना सेल्फ स्टडी भी करते रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।